नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ दिव्या सिंह। एक तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को बड़ा झटका लगा है। Kejriwal 3 सितंबर तक न्यायिक हिरासत में ही रहने वाले हैं। Rouse Avenue Court ने उनके हिरासत को आगे बढ़ा दिया है। सीबीआई मामले में कोर्ट में सुनवाई हुई थी, वहीं राहत की उम्मीद लगाए Kejriwal को बड़ा झटका लग गया। ऐसे में Kejriwal की मुश्किलें कम होने के बजाय बढ़ती दिख रही हैं। तो दूसरी तरफ Supreme Court ने दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बीआरएस नेता K Kavita को जमानत दे दी है। उन्हें ईडी और CBI केस में जमानत दी गई है। अदालत ने दोनों केस में 10-10 लाख रुपए के बॉन्ड पर उन्हें जमानत दी है। उन्हें अपना पासपोर्ट निचली अदालत के पास जमा करना होगा। वहीं अदालत ने जमानत देते हुए Manish Sisodia केस और ट्रायल में देरी का हवाला दिया। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि पहले सिसोदिया, अब K Kavita को जमानत, लेकिन कब आएगी Kejriwal की बारी? इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
अब तो K Kavita को भी जमानत मिल गई, Kejriwal की बारी कब आएगी?
बेचारा अंदर सोच रहा होगा कि एक एक करके सारे छूटते चले जा रहे हैं और मुझे एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन मिल रहा है, कब तक तिहाड़ में रहना पड़ेगा, ये अगला दुर्गा पूजा वगैरह देख पाएँगे या नहीं देख पाएँगे, ये भी एक बड़ी चिंता है। दीपावली मना पाएँगे कि नहीं मना पाएँगे। लेकिन एक बात कहना चाहिए, जो लोगों की का एक जो बिलीफ था
कोर्ट पर,
कोर्ट के ऊपर, न्यायिक व्यवस्था के ऊपर, कि पॉकेट में पैसा है, तुम बड़े नेता हो, बड़े अधिकारी हो, रसूख वाले हो, कुछ नहीं होगा तुमको, जो कांड करना है कर लो, कुछ नहीं होने वाला। नेता वगैरह को कुछ हुआ है इस देश में? नहीं हुआ कुछ। देखिए, नेशनल हेराल्ड केस में नाम घुसा हुआ है, बेल के ऊपर बाहर है राहुल गांधी, सोनिया गांधी। वो रोज प्रधानमंत्री को मॉक करता है, हम्म, मजाक उड़ाता है, देश को तोड़ने का काम में लगा हुआ है, हिंदुओं को तोड़ने के काम में लगा हुआ है, और बेल पे बाहर है। क्यों? अपना सिस्टम ही सड़ा हुआ है।
लालू यादव भी तो बाहर घूम रहे हैं।
जो न्यायिक व्यवस्था है वो बिल्कुल सड़ा हुआ है। देखिए, वो रहा इतने दिन तक जेल के अंदर, उगाही के पूरे सबूत, उगाही करने वाला सचिन वाजे जेल के अंदर, लेकिन मिनिस्टर जो है वो बाहर आ गया।
मिनिस्टर बाहर आ गया। कोई कह देगा कमर में दर्द है तो जज साहब बड़े चिंतित हो जाते हैं, अरे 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 नेताजी को एक्स होम मिनिस्टर है देशमुख, इसको अगर कमर में दर्द है तो बाहर भेजो उसको, चाहे चोर कितना बड़ा भी क्यों ना हो, वाजे बाहर नहीं आएगा। रसूख वाला जो कोई नहीं होगा तो वो बाहर नहीं आएगा। आपने सही नाम लिया, लालू यादव, उसको वो तो कन्विक्टेड है, सजा याफ्ता है। देश में कौन प्रधानमंत्री होगा वो डिसाइड कर रहा है। तो ये बात तो समझ लीजिए कि पॉकेट में पैसा है, आप नेता हैं, आप रसूख वाले हैं, तो न्याय जो है आपके जेब के अंदर है। फिर आप तय कर लो कि न्याय क्या है नहीं है। तो K Kavita छूट गई, K Kavita छूट गई, क्यों छूट गई? सिस्टम ही अपना लुंज पुंज है। सिस्टम कहे तो पुलिस वाला से लेकर के Supreme Court तक, अदना सा अधिकारी से लेकर के राष्ट्रपति तक, जिस सिस्टम के अंदर ये ऑपरेट कर रहे हैं वही लुंज पुंज है।
हम्म।
जिस डिपार्टमेंट में जाओ वही जो है वो ओवरवाइलिंग की जरूरत है, कहीं कहीं मशीन बदलने की जरूरत है, लेकिन वो चल रहा है सिस्टम, खटर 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 चल रहा है। क्यों मिला बेल? बेल ऑर्डर में लिखा गया है भाई इन्वेस्टिगेशन खत्म हो गया, चार्जशीट डाल दिया है, अब पता नहीं कब होगा सुनवाई, सब कुछ हो ही गया, अब क्या है, छोड़ दो, जाने दो, आराम करेंगे, बहुत दिन हो गया, 150-60 दिन जो है वो जेल में रह ली, बहुत हो गया, ठीक है। लेकिन ये कानून सबके लिए बनना चाहिए। इस देश में हजारों हजार ऐसे लोग हैं जो अंडर ट्रायल्स हैं, जितनी ना उसकी सजा है उससे ज्यादा समय से जेल के अंदर में है, माल नहीं है, वो they cannot afford Kapil Sibal और सिंघवीज, तो बेचारे सड़ रहे जेल में। और लंबी चौड़ी ज्ञान जो है वो सोफिस्टिकेटेड लीगल ल्यूमिनरीज जो है वो राइट्स के ऊपर बात करेंगे, सिस्टम के ऊपर बात करेंगे, पारदर्शिता के ऊपर बात करेंगे, उल जलूल बातें जिसका कोई गरीब लोगों से कोई लेना देना नहीं। तो ये कि चूंकि लेट हो रहा भाई, इसी वजह से Manish Sisodia को भी मिल गया।
Manish Sisodia को किस लिए मिला? वो इसलिए मिल गया क्योंकि तीन साल जो है उसके अंदर मिनिमम पनिशमेंट है। तो मिनिमम पनिशमेंट के फिफ्टी परसेंट अगर आप, आपने सजा काट ली तो आपको डिफॉल्ट मिल जाता है।
सजा काट लिया,
तो उस हिसाब से वो भी निकल गया। अब तेरा क्या होगा Kejriwal? Kejriwal का मामला फंसा हुआ है। कारण अभी ना तो वो अठारह महीना हुआ है वन, और ना ही ये K Kavita की तरह इस क्राइम में एक इनडायरेक्ट रोल है।
हम्म,
Kejriwal का रोल क्या है इस घोटाले में? घोटाला हुआ है, घोटाला हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है किसी को, ना Rouse Avenue Court को, ना हाई कोर्ट को, ना Supreme Court को। अभी तक जितने जो ये आए हैं वो ये मान के चला जा रहा है। लेकिन किसका क्या रोल है? संजय सिंह को जब बेल मिला था उसके पहले ही हम लोगों ने कहा था कि वो इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, और इसलिए जब उसको कोर्ट में पुटअप किया गया, ईडी ने कहा कि चलो भाई हमको इसकी जरूरत नहीं है।
जरूरत नहीं है।
अब Kejriwal और Manish Sisodia में डिफरेंस वो अट्ठारह महीने का है। ये लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व है, डायरेक्टली इन्वॉल्व है। कैसे कि ये right from beginning A to Z इस घोटाले में इनके कहने के मुताबिक हुआ है सब कुछ। कानून लाने का आइडिया इनका, कानून बनाने का आइडिया इनका, घूस लेने का आइडिया इनका, साउथ लॉबी को बुलाने का आइडिया इनका, सौ करोड़ रुपए का रेट तय करने का आइडिया इनका, अंदर जितने भी कानून में बदलाव आए, कैसे इसका तिकड़म किया जाए, ये सब कुछ Kejriwal ने, Kejriwal के इशारे पे ही सब कुछ हुआ। पैसा कौन लाएगा, कहां लाएगा, सारा बोले he is the kingpin of this scam. और शक्तिशाली व्यक्ति भी है, शक्तिशाली व्यक्ति इस तरीके से वो स्वयं चीफ मिनिस्टर है, जेल के अंदर है लेकिन फिर भी मुख्यमंत्री है। अब इससे बड़ी मैं कह सकते हैं कि शर्मनाक कहानी क्या हो सकती है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, Supreme Court जज, गवर्नर, ये सब इस पाप के भागीदार हैं कि एक व्यक्ति ने इस सड़े हुए सिस्टम के लूपहोल्स को समझ लिया कि कानून में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री जेल चला जाएगा तो कहीं लिखा हुआ है कि हम इस्तीफा दें। और सारे ये Supreme Court से लेकर के जजेस और चीफ जस्टिस से लेकर के राष्ट्रपति तक सब लोगों ने हाथ में चूड़ियां पहन ली, वो मखौल उड़ाया और इन लोगों ने ये पाप अपनी नाक के नीचे होने दिया।
इन लोगों को कभी कोई माफ नहीं करेगा, किसी को माफी नहीं मिलेगी कि आपने ये काम किया है। कहां ये राहुल गांधी संविधान लेकर के घूमता है? इन बेवकूफों की जमातों ने इस देश का मखौल उड़ा दिया है सिस्टम का। सबको राजनीति करनी है, सबको राजनीति करनी है। तो चाणक्य गलत नहीं कहे कि भाई जहां सारे लोग, जहां की जनता ही लालची होगी तो वहां क्रिकेट लोग, क्रिकेट वो जो है रूल करेगा। तो क्रिकेट लोग रूल कर रहे हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। ये बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए। Kejriwal के साथ क्या है कि जो पैटर्न नजर आ रहा है, दो ही चीज होगा। अभी आप देखते जाइए क्या क्या होगा। दुनिया का अजूबा कीर्तिमान बनाएगा ये तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर कि ये व्यक्ति अगर एक्सटेंड हो गया कि थोड़ी इज्जत बच जाएगी इसकी,
हम्म।
और अगर इसे बेल मिल गई तो बहुत बेइज्जत होगा। He will become a laughing stock, mark my word. क्योंकि बीच में बेल मिला था ना, क्या शर्तें थी कि तुम तो जेल के बाहर आ गए लेकिन तुम अपने दफ्तर नहीं जा सकोगे, तुम फाइल साइन नहीं कर सकोगे, तुम अपनी कुर्सी पर नहीं बैठ सकोगे, तुम सचिवालय के अंदर तक नहीं जा सकते। मतलब मुख्यमंत्री के रूप में तुम कोई काम नहीं कर सकते, किसी फाइल पे साइन नहीं कर सकते, तुम कैबिनेट बैठक नहीं बुला सकते। यही शर्त तो फिर आगे भी लगेगा, शर्त तो वही लगेगा, बेल मिलेगी लेकिन ये सारी शर्तें हो जाएंगी, क्योंकि ऑलरेडी ये शर्तें Supreme Court के द्वारा लगाई गई हैं। और अगर ये शर्तें नहीं लगाई जा रही है तो इसका मतलब है कि Supreme Court ने यह कह दिया कि भाई ठीक है मुख्यमंत्री जी जाइए बाहर, इस शराब घोटाले में जितने भी लोग हैं सबके ऊपर धौंस जमाइए। भाई गवाह कौन है? सरकारी अधिकारी लोग ही हैं ना।
हम्म।
उस फाइल पे साइन करवाना, ये हुआ क्या हुआ, वो सारे लोग उसके अंदर हैं। तो इसका मतलब यही होगा कि भाई Supreme Court के नाक के नीचे जो है आपके आदेश से जो है लोग इन्फ्लुएंस करेंगे। अभी देखिए कोई मीडिया वाला बोलता है सब माल खा करके बैठे हुए हैं, सब माल खा करके बैठे हुए हैं।
एडवर्टीजमेंट के चक्कर में ये सिस्टम को सड़ाने में सब लोग लगे हुए हैं, सब अपना अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। भाई कभी दिखाया किसी ने सप्ताह में दो बार एक हार्डकोर क्रिमिनल की तरह Manish Sisodia थाने में रिपोर्ट कर रहा है, ये उसके टर्म्स एंड कंडीशन का हिस्सा है। कभी आपने विजुअल देखा कि आज, आज Manish Sisodia ये करेंगे, ये दिखाएंगे कि आज मीटिंग कर रहे हैं, आज रैली कर रहे हैं, किस दिन थाना जा रहे हैं वो नहीं दिखाएंगे, नहीं तो एडवर्टीजमेंट काट देगा। तो ये सिस्टम जो है, जो कुछ भी है, भारत है, है ना, मेरा भारत महान, वो यही महानता है इसकी कि यहां चोर उचक्कों के अधिकार जो है वो ज्यादा हैं, जो आम लोग हैं, आम जनता है, जो गरीब जनता है, उसका इस देश में कोई अधिकार है नहीं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली शराब घोटाला मामले में पहले सिसोदिया और अब K Kavita की जमानत के बाद अब Aam admi party की उम्मीद जग रही है और उन्हें लग रहा है कि Kejriwal भी जल्द ही जेल से बाहर आएंगे। लेकिन जिस तरह से Kejriwal को कोर्ट से झटके लग रहे हैं उसके बाद तो उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और तिहाड़ में Kejriwal बेचैन हो उठे हैं। सबसे बड़ा सवाल मैं आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।